अच्छा, एक खौफ है इंजीनियरिंग स्टूडेंट के बीच में बनी हुई है, जिसमें दो ट्रेड हैं, जिसमें Electrical इंजीनियरिंग और electronics engineering. इन दोनों ट्रेडों को लेकर के अलग-अलग ओपिनियन है लोगों के कि क्या Campus Placement होता है इन दोनों ट्रेडों में या नहीं होता है, होता है तो किस टाइप की कंपनी आती है और किस टाइप के कॉलेज में होता है, क्या आपके कॉलेज से Electrical और इलेक्ट्रॉनिक्स का प्लेसमेंट होता है। तो मैं आपको बता दूं इस पूरे वीडियो में कि यस, Electrical और इलेक्ट्रॉनिक्स में Campus Placement होता है। और मैं आपको एक बहुत सरप्राइजिंग चीज़ बताना चाहता हूँ। आईआईटी का नाम आप लोगों ने सुना है, आईआईटी और एनआईटी में अगर कंप्यूटर साइंस के बाद सबसे ज़्यादा प्लेसमेंट हुआ है पिछले दो तीन सालों में ना, तो सबसे ज़्यादा जो प्लेसमेंट हुआ वो Electrical इंजीनियरिंग का हुआ है। मतलब बहुत शॉकिंग मुझे भी लगा था कि अदर इंजीनियरिंग ट्रेड आईटी तक को पीछे कर दिया है। कई कॉलेज ऐसे हैं जिसमें Electrical का प्लेसमेंट काफ़ी चौंकाने वाला है। तो आप सोचो ना, आईआईटी लेवल पे प्राइवेट इंडस्ट्री में Electrical का प्लेसमेंट, और हम सब लोग क्या माइंडसेट में रखते भाई Electrical इंजीनियरिंग मतलब सरकारी नौकरी। तो अगर देखो आपका कॉलेज Campus Placement नहीं कराता है तो उसमें आपकी कॉलेज की मिस्टेक है। आप लोगों को ये प्रेशर डालना पड़ेगा कि भाई कॉलेज में आप पढ़ रहे हो, आपने दस लाख रुपए फीस लगाई है बीटेक करने में या पॉलिटेक्निक करने में, जो भी डेढ़ दो लाख रुपए खर्च किया है, तो आप अपने कॉलेज में बोलो भाई हमारा प्लेसमेंट कराइए, प्लेसमेंट कंपनियां लाइए। और Electrical इलेक्ट्रॉनिक्स में बहुत सारी प्राइवेट कंपनियां हैं। गाइज, मैं दो हज़ार तेईस से कंपेयर कर दूं तो दो हज़ार चौबीस में काफ़ी कमाल होने वाला, आने वाले दो हज़ार छब्बीस तक और भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स इंडिया में ओपन हो रही हैं। तो जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां वो Electrical electronics डिप्लोमा होल्डर्स को सबसे ज़्यादा ले रही हैं, आईटीआई वालों को ले रही हैं, उसके बाद बीटेक वालों को ले रही हैं। तो डिमांड बढ़ रही है, डिमांड जिस तरह से बढ़ रही है उस तरह से चीज़ें भी समझने की ज़रूरत है कि भाई डिमांड अच्छे से बढ़ रही है, डिमांड में ये चीज़ें हैं, डिमांड में वो चीज़ें, उसको ऑप्टिमाइज करने की ज़रूरत है। और Campus Placement में बता दूं, पहले बड़ी-बड़ी कंपनियां होती थी, अभी भी हैं, लेकिन कैंपस में अब उतना नहीं जाती। पहले सोनी एक बहुत बड़ी कंपनी थी और सोनी के बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट थे जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर की ज़रूरत पड़ती थी, कैंपस में जाती, अभी भी जाती है लेकिन उतना नहीं जाती है। उसके अलावा देखो एलईडी का ज़माना आ गया, ऑटोमेशन का ज़माना आ गया, रोबोटिक्स का मार्केट है, बहुत सारे ऐसे इंडस्ट्रीज हैं जो Campus Placement के लिए आते हैं। तो पहले आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि भाई देखो Electrical इंजीनियरिंग के लिए इस टाइप की कंपनी आती है, electronics engineering के लिए इस टाइप की कंपनी आती है, और उन कंपनियों में आपको इंटरव्यू अच्छे से देना पड़ेगा। और एक चीज़ और मैं बता दूं, अगर आपके कॉलेज में ऑन कैंपस नहीं हो पाता है तो आपको प्लान बी रखना पड़ेगा कि भाई ऑफ कैंपस हो जाए, क्योंकि प्लान बी नहीं रखोगे तो फिर कैसे सर्वाइव करोगे, कैसे आगे लेकर के आप जाओगे भाई कि प्लान बी हमारे पास है। तो चीज़ें बड़ी बिखर सी जाएंगी आपकी लाइफ में कि अरे यार मैं क्या कर रहा था, कैसे हो गई चीज़ें, इस तरह से कैसे हो सकती हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट माइंडसेट होता है। तो Electrical इलेक्ट्रॉनिक्स का भी कैंपस होता है, ये मत भूलें। और एक चीज़ और मैं बता दूं, electronics engineering में मैक्सिमम मैंने देखा है कि जो मैक्सिमम कॉलेज हैं प्राइवेट इंडस्ट्रीज में जो लेके जाते हैं, वो 80% प्लेसमेंट electronics इंजीनियरिंग का उनको कोर ब्रांच में ना करा के कंप्यूटर साइंस में कराते हैं। क्योंकि मैंने देखा कि इन्फोसिस भी ले जाती है इलेक्ट्रॉनिक्स को, आईबीएम भी लेके जाती है, टेक महिंद्रा भी लेके जा रही है, सीएल भी लेके जा रही है, विप्रो भी लेके जा रही है। तो if you are interested in CSC field obviously you can move on, आप जा सकते हो, ऐसा नहीं है कि आप नहीं जा सकते हो। इवन दो मैंने Electrical इंजीनियरिंग करके लोग एस सी एल में जॉब करते हुए देखा हम है, तो आप समझ सकते हो ना कि सी एस की फील्ड सबके लिए ओपन है। ऐसा नहीं कि कोई पर्टिकुलर ट्रेड को रोक दिया गया कि भाई इस ट्रेड वाले नहीं आएंगे, इस ट्रेड से वैकेंसी नहीं निकलेगी, इस ट्रेड को हम जॉब नहीं देंगे। तो Campus Placement की जब बात होती है तो Electrical electronics का भी अच्छा खासा Campus Placement होता है। लेकिन आपका कॉलेज अगर नहीं करा रहा है तो आप अपने कॉलेज में जाइए, बात करिए, डीन से बात करिए, प्रिंसिपल से बात करिए, चेयरमैन से बात करिए कि भाई कंपनी लेकर के कब आओगे, और कॉलेज तो प्लेसमेंट दे रहे हैं, नहीं है तो वीडियो दिखाइए आप मेरी। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको करनी पड़ेगी। फाइनल ईयर में है तो ये माइंडसेट में रख लें, अगर आपका कॉलेज नहीं करा रहा तो ऑफ कैंपस के लिए आप रेडी हो जाओ, अपने आप को मूव ऑन कर लो कि भाई मेरे को मेंटली प्रिपेयर कर लो कि मुझे किस टाइप की कंपनी को टारगेट करना है, कहाँ इंटरव्यू देना है और किस टाइप के जॉब लेना है। वीडियो में इतना ही। होप गाइस वीडियो आपको पसंद आई होगी। जो लोग Telegram पे हो वहाँ पे भी जाके ज्वाइन करो। जिनको करियर काउंसलिंग चाहिए, मेरे से बात करनी है, लिंक डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ, वहाँ पे भी जा करके मेरे से बात कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.